हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि जो sensible और latent heat क्या है और वो हम किस तरह से यूज़ में लेते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे एक डायग्राम दिखाई दे रहा है और एक यहाँ पे छोटा सा हम एग्जांपल जो लेने वाला है उसके रिगार्डिंग हमने यहाँ पे फिगर ड्रॉ की है। तो पहले हम ये देखेंगे कि sensible और latent heat का मीनिंग क्या होता है। sensible का मीनिंग ये है कि हम उसको सेंस कर सकते हैं, यानी कि ऐसी हीट जिसे हम सेंस कर सकते हैं। कोई अगर एक ह्यूमन बॉडी है तो temperature इंक्रीज होने की वजह से या temperature डिक्रीज होने की वजह से जो ह्यूमन बॉडी है वो उसे सेंस कर सकती है। जबकि latent heat, जो ये latent heat है वो ऐसी हीट है जिसे हम सेंस नहीं कर सकते, यानी कि ये हीट जब ट्रांसफ़र हो रही है, यानी कि latent heat ट्रांसफ़र हो रही है, उस दौरान temperature इंक्रीज नहीं होता, यानी कि temperature में कोई डिफरेंस नहीं होता, temperature की वैल्यू वैसी की वैसी रहती है, फिर भी हीट का ट्रांसफ़र होता है from one point to other point, यानी कि सराउंडिंग टू ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट टू सराउंडिंग, जो भी हम process लेते हैं उसमें। यहाँ पे एक हमने जो डायग्राम लिया है वो डायग्राम sensible और latent heat क्या है उसको समझने के लिए लिया है, जो temperature वर्सेस इनपुट एनर्जी का है। यानी कि अगर हम कोई ऑब्जेक्ट के अंदर एनर्जी को इनपुट करते हैं वो हीट के फॉर्म में हो सकती है, वो वर्सेस temperature के बीच का है। और अब हम कोई एक वाटर ले लेते हैं, कोई एक ऑब्जेक्ट के अंदर वाटर लिया है, वो वाटर की कंडीशन अभी माइनस फिफ्टी डिग्री पे है। ये जीरो वाला जो पॉइंट है वो वो पॉइंट माइनस फिफ्टी डिग्री पे है, वैसा हमने मान लिया है। और जी ये लास्ट वाला पॉइंट है, ये लास्ट वाला पॉइंट पे जो ऑब्जेक्ट हमने वाटर लिया है वो वाटर की वैल्यू, temperature की वैल्यू एक सौ पचास डिग्री है। और हमने माइनस फिफ्टी से जब वैल्यू एक सौ पचास तक होगी temperature की, तब तक हम एनर्जी को क्या करेंगे, इनपुट करेंगे। तब इस कंडीशन के अंदर sensible heat और latent heat किस तरह से रोल में आती है वो समझने वाले हैं। चलो, यहाँ पे माइनस फिफ्टी डिग्री पे है, माइनस फिफ्टी डिग्री पे क्या होगा, वाटर सॉलिड फॉर्म में होगा, यानी कि ice में होगा। अब हम माइनस फिफ्टी से जीरो तक, यानी कि इस पॉइंट तक हम जाने वाले हैं, तब तक हम जैसे जैसे हीट को अंदर इनपुट करेंगे तब तक temperature की वैल्यू भी बढ़ेगी जीरो तक। और हमें मालूम है जीरो डिग्री पे वाटर किस कंडीशन में आने की कोशिश करेगा, लिक्विड कंडीशन में आने की कोशिश करेगा। और इसे हम phase change करते हैं, यानी कि phase change जब होने लगता है तब latent heat सामने आती है, यानी कि इस पॉइंट से इस पॉइंट तक phase change हुआ, यहाँ सॉलिड था, यहाँ लिक्विड हुआ, और इस दौरान जो भी एनर्जी ऑब्जेक्ट एब्जॉर्ब करता है वो latent heat है, यानी कि ये एनर्जी इस कंडीशन में एब्जॉर्ब होने वाली एनर्जी latent heat है और उस दौरान temperature इंक्रीज नहीं हो रहा है, temperature सेम ही रहेगा, यानी कि इस पॉइंट पे आके temperature सेम ही रहेगा। और फिर से जब phase change हो जाता है इससे बाद temperature फिर से इंक्रीज होने लगेगा, ठीक है। और ये पॉइंट क्या पॉइंट है, हंड्रेड डिग्री वाला पॉइंट है, जिस पॉइंट पे वाटर बॉइलिंग होने लगता है। बॉइलिंग के दौरान भी क्या होगा, phase change होगा, वाटर से वेपर वो लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट होने लगेगा। उस दौरान भी सेम ही कंडीशन होगी, यानी कि phase change होगा और उस दौरान भी temperature सेम रहेगा, फिर भी हीट इनपुट में आएगी और वो latent heat कहलाएगी। और फिर से जब phase change हो जाता है इसके बाद फिर से temperature इंक्रीज होने लगेगा, ठीक है। तो phase change जब होने की process हो रही है तब इनपुट में आने वाली हीट वो latent heat है, और जब temperature भी बढ़ रहा है, हीट भी अंदर जा रही है और phase change नहीं हो रहा, उस कंडीशन में एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब होने वाली हीट वो sensible heat है, ठीक है। यहाँ पे हमने बताया है कि जो इंटरनल जो स्ट्रक्चर होता है वो चेंज होता है during a latent heat transfer, यानी कि T is equal to fifty degree से T is equal to eighty degree पे जब जाता है कोई ऑब्जेक्ट का temperature, तब जो इंटरमोलिकुलर जो जो स्ट्रक्चर है वो सेम ही रहेगा। अब हमने यहाँ पे जो एग्जांपल लिया वो ऐसा एग्जांपल है जिसके अंदर जो ऑब्जेक्ट का phase change होता है अस्सी डिग्री पे, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखना अस्सी डिग्री पे चेंज होगा ऑब्जेक्ट का फेज। तो यहाँ पे अस्सी डिग्री पे जो इंटरनल स्ट्रक्चर था वो चेंज होके ऐसा हो गया, और इस दौरान जो हीट अंदर इनपुट हुई है वो latent heat है, ठीक है। और फिर से आगे अस्सी से एक सौ बीस हुआ, फिर भी जो इंटरनल स्ट्रक्चर था वो सेम ही रहेगा, यानी कि इस दौरान ही, यानी कि जो phase change होता है उस दौरान जो ऑब्जेक्ट हम जो ले रहे हैं उसके अंदर एक जो सिस्टम होती है वो रीअरेंजमेंट में आ जाती है, और वो जो रीअरेंजमेंट होती है वो रीअरेंजमेंट के अंदर एनर्जी इनपुट होती है, और इसीलिए उस दौरान जो ऑब्जेक्ट का जो temperature होता है वो temperature सेम रहता है, ठीक है। तो हमने इस वीडियो में जो sensible और latent heat है उसके बारे में समझने की कोशिश की। अगर आपको कोई बात में दिक्कत आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिल सके। Thank you, good.
हाय फ्रेंड्स, अगर आप इंजीनियरिंग के नए नए वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।